Hello friends, B.Sc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc second year Botany का फर्स्ट सेमेस्टर है diversity of angiosperm systematic development and reproduction. और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप उस प्लेलिस्ट तक पहुँच जाएंगे। दोस्तों, इस सेमेस्टर के अंदर फैमिलीज़ को स्टार्ट करने से पहले हम कुछ डिस्कस कर रहे थे बेसिक टर्म्स के बारे में। जैसे कि हमने सबसे पहले डिस्कस किया एस्टिवेशन के बारे में, एस्टिवेशन क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है। उसके बाद हमने स्टार्ट किया इन्फ्लोरेसेंस को, इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, स्पेशल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस को भी हम कवर कर चुके हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे फ्लावर्स की मॉर्फोलॉजी के बारे में, क्योंकि अगर आप किसी भी फैमिलीज़ को स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ बेसिक टर्म्स पता होने चाहिए, फ्लावर्स की मॉर्फोलॉजी पता होनी चाहिए, फ्लावर्स के जितने भी पार्ट्स होते हैं, फ्लोरल फार्मूला होता है, उसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, तब जाकर आप किसी भी फैमिलीज़ को अच्छे से समझ पाएंगे। तो दोस्तों, यही कुछ बेसिक टर्म्स को कंप्लीट करने के बाद हम फैमिलीज़ को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आप टेलीग्राम एप्लीकेशन को डाउनलोड करके वहां पर सर्च करेंगे bio book tag. Bio book tag search करने के बाद आपके सामने टेलीग्राम ग्रुप आ जाएगा और वहां पर आपके पास एक ज्वाइन का ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, जैसे ही आप उसे ज्वाइन करेंगे, आप वहां से जितने भी नोट्स या पीडीएफ होते हैं मैं वहीं पर अपलोड करता हूं और वहां से आप उन नोट्स या पीडीएफ को अपने फाइल के अंदर या अपनी गैलरी के अंदर उसे रिसीव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावर्स, यानी कि आज के इस वीडियो के अंदर हम फ्लावर्स की मॉर्फोलॉजी को स्टडी कर रहे हैं। इसका मतलब है कि हम किसी भी flower की स्ट्रक्चर को स्टडी कर रहे हैं, flower किन किन पार्ट से मिलकर बना होता है, उन पार्ट्स के स्ट्रक्चर क्या है, उनका फंक्शन क्या है, इस वीडियो के अंदर हम उसी चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो का जो डिस्कसिंग पॉइंट है वो है फ्लावर्स की मॉर्फोलॉजी को स्टडी करना। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम पूरी कोशिश करेंगे कि किसी भी flower को हम प्रैक्टिकल तरीके से अच्छे से समझ पाएँ, उनके पार्ट्स को हम प्रैक्टिकल तरीके से ऑब्जर्व कर पाएँ। क्योंकि बेसिकली क्या होता है कि अगर मैं कहता हूँ व्हाट इज सेपल्स, आपसे मैं पूछता हूँ कि सेपल्स क्या होता है, तो आप कहेंगे individual unit of calyx. Calyx की जो इंडिविजुअल यूनिट होती है वो सेपल्स कहलाती है। लेकिन आपको प्रैक्टिकल तरीके से ये पता ही नहीं है कि कैलिक्स होता क्या है। यानी कि अगर मैं आपके सामने एक flower ला कर दे दूँ और कहूँ इसमें से कौन सा कोरोला है, कौन सा कैलिक्स है, अगर आप ये नहीं बता पा रहे हैं तो आपका ये जो पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन है ये सब वेस्ट है, क्योंकि आगे हम फैमिलीज को स्टार्ट कर रहे हैं। अगर मैं आपसे कहता हूं कि कोई flower बाइसेक्सुअल है तो इसका क्या मतलब है, अगर मैं कहता हूं कि कोई flower मोनोसियस है तो उसका क्या मतलब है, अगर मैं कहता हूं कि सिमेट्री के बेस पर किसी flower को डिफाइन करना चाहता हूं, अगर मैं कहता हूं कि वो जाइगोमॉर्फिक है, एक्टिनोमॉर्फिक है, एसिमेट्रिक है, तो इसका क्या मतलब होता है। अगर मैं कहता हूं कि flower पेरीगाइनस है, एपिगाइन, एपिगाइनस है, तो इसका क्या मतलब है। तो जो बेसिक टर्म्स होते हैं जो फैमिलीज़ के अंदर यूज़ करते हैं हम, उनके मतलब हमें पता होने चाहिए, तभी हम किसी फैमिलीज़ को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो आज हम जो सारा टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो सब का सब flower से रिलेटेड होगा और ये सब पूरा बेसिक टॉपिक है जिसको समझना ज़रूरी है। तो आइए इसको समझते हैं।
दोस्तों अगर आपसे पूछूं कि फ्लावर्स हैं क्या, आखिर ये जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं जिन्हें हम एंजियोस्पर्म के नाम से जानते हैं, ये इनमें इनका कंट्रीब्यूशन क्या है, प्लांट्स के अंदर फ्लावर्स का क्या कंट्रीब्यूशन है, तो इससे हम ये हम कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा कि फ्लावर्स का फंक्शन क्या होता है। तो फ्लावर्स का जो मेन फंक्शन होता है वो है रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन करना, यानी कि ये जो फ्लावरिंग प्लांट है इनके अंदर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स ये flower ही हैं, इसीलिए फ्लावर्स को नहीं तोड़ना चाहिए। बेसिकली आप फ्लावर्स को देखो कितना ब्यूटीफुल होता है, या फिर फ्लावर्स की सुगंध लो, लेकिन आप वहाँ पर जा कर के क्या करते हैं, अगर flower को तोड़ते हैं तो ये आपको पता होना चाहिए कि वो जो flower है आप उसके रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को तोड़ रहे हैं। अगर आपके कोई रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को तोड़े तो आपको कैसा लगेगा? सेम थिंग यहाँ पर प्लांट पर भी है, क्योंकि प्लांट के, के ऊपर ये जो फ्लावर्स होते हैं या एंजियोस्पर्म के जितने भी प्लांट्स हैं वो उनमें जो फ्लावर्स पाए जाते हैं वो सब रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं फ्लावर्स के। आइए इसको समझते हैं। Flowers, a part of the plant which is capable of producing either male or female or both the reproductive elements. सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा दोस्तों, जैसे एक flower, एक प्लांट है, ठीक है, एक कोई एंजियोस्पर्म प्लांट मान लेते हैं दोस्तों, उसका जो नीचे वाला जो स-, जो सिस्टम है, एक flower के दो पार्ट्स, एक किसी भी प्लांट को हम जनरली दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक नीचे वाला जो सिस्टम है जो मिट्टी के अंदर है, सोइल के अंदर है, अंडरग्राउंड है, उसको हम क्या बोलते हैं, रूट। और जो ऊपर होता है, जो एरियल पार्ट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, शूट। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये जो flower होता है इसको हम शूट का ही मॉडिफिकेशन मानते हैं। तो flower क्या होता है, अगर आप इसको बेसिक दृष्टिकोण से देखें तो ये क्या है, ये जो सूट होता है उसका एक मॉडिफिकेशन स्ट्रक्चर है जो कि रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। अब इस flower के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट होगा, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव एलिमेंट्स के नाम से भी हम जान सकते हैं या स्ट्रक्चर भी बोल सकते हैं, और फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट भी होगा। अब ऐसा flower जिसके अंदर मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हो, आप उसे क्या कहेंगे, बाइसेक्सुअल, करेक्ट। अब यहाँ पर दो थिंग्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझ लेना, मोनोसियस और डायोसियस, इनका क्या मतलब होता है, बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल इनका क्या मतलब है, और इनके बीच डिफरेंस क्या है। यहाँ पर कुछ ज़्यादा स्टूडेंट जो होते हैं वो यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि उन्हें लग-, लगभग दोनों का जो मतलब है वो लगभग सेम ही समझ में आता है। तो आइए इसको मैं आपको समझा देता हूँ, ये जो कन्फ्यूज़न है ये दूर होनी बहुत ज़रूरी है। ये हमारे पास एक प्लांट है, करेक्ट। ये जो रेड कलर का स्पॉट आपको दिखाई दे रहा है ये इसलिए flower है, रेड कलर का flower, और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ब्लू कलर में, ये ब्लू कलर का flower है। मान लेते हैं कि ये जो रेड कलर वाला जो flower है ये फीमेल flower है, यानी कि इसमें सिर्फ और सिर्फ फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, करेक्ट। अब ये जो दूसरा flower आपको दिखाई दे रहा है इसमें जो है मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट है, करेक्ट। अब यहाँ पर आपको ये जो इस प्लांट को आप क्या कहेंगे, अब मेरा प्रश्न है आपसे कि आप इस प्लांट को क्या कहेंगे जिसमें मेल और फीमेल दोनों तरह के flower पाए जा रहे हैं। लेकिन एक चीज़ और भी ध्यान रखना है, इस flower में मेल और फीमेल एक ही flower में नहीं पाए जा रहे हैं। flower तो अलग-अलग है लेकिन प्लांट एक ही है, तो इसको आप क्या कहेंगे? मोनोसियस प्लांट। समझ में आया? इस प्लांट को हम क्या कहेंगे? मोनोसियस प्लांट। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मेल flower जो होता है वो अलग प्लांट पर है, फीमेल flower अलग प्लांट पर है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर हमने फीमेल कंसीडर किया था रेड कलर को, तो ये फीमेल, ये फीमेल प्लांट है और फीमेल flower है, ये मेल प्लांट है और ये मेल flower है। तो अब यहाँ पर आप इन, इन प्लांट्स को क्या कहेंगे? मोनोसियस, सॉरी डायोसियस। ये जो है ये मोनोसियस flower, मोनोसियस प्लांट कहलाएगा क्योंकि इस पर मेल और फीमेल दोनों तरह के flower पाए जा रहे हैं, लेकिन बस यहाँ पर अलग-अलग पाए जा रहे हैं, लेकिन एक ही प्लांट पर पाए जा रहे हैं। समझ में आया? और यहाँ पर आप जो कंडीशन देख रहे हैं, यहाँ पर मेल प्लांट अलग, अलग, यहाँ पर ये जो मेल flower है वो अलग प्लांट पर पाया जा रहा है, फीमेल flower जो होता है वो अलग प्लांट, प्लांट पर पाया जा रहा है। इसको क्या कहेंगे आप? डायोसियस प्लांट, ठीक है। ये डायोसियस हो जाएगा, ये भी डायोसियस प्लांट कहलाएगा। तो इस कंडीशन में अब यहाँ पे ये समझना है कि बाइसेक्सुअल flower क्या होता है। अगर कोई flower है जिसमें मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जा रहे हैं, दोनों रिप्रोडक्टिव एलिमेंट्स या स्ट्रक्चर पाए जा रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे बाइसेक्सुअल flower. यूनिसेक्सुअल flower क्या होता है? अगर कोई ऐसा flower है जिस पर मेल और सिर्फ और सिर्फ मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर या फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर पाया जा रहा है, तो उसको हम क्या कहेंगे? मेल रिप्रोडक्टिव, ठीक है। अगर मेल है तो मेल ही कहलाएगा, अगर फीमेल है flower यानी कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है तो वो फीमेल flower कहलाएगा। तो I hope आपका ये जो बेसिक थिंग्स होगा वो कंप्लीट हो गया होगा कि डायोसियस, मोनोसियस, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, इनमें आपस में क्या डिफरेंशिएशन है और क्या रिलेशन है, ये चीज़ I think आप समझ गए होंगे। तो flower बेसिकली क्या होता है? A part of the plant, plant का एक ऐसा पार्ट है विच इज़ कैपेबल, जो कि कैपेबल है प्रोड्यूसिंग आइदर मेल और फीमेल, या फिर या तो वो मेल या फीमेल या दोनों द रिप्रोडक्टिव एलिमेंट्स, यानी कि वो जो है flower जो होता है वो रिप्रोडक्टिव एलिमेंट्स प्रोड्यूस करता है, is called flower. And it may और मो, it may और may not be surrounded by the accessory whorls. दोस्तों ये जो फ्लावर्स होते हैं बेसिकली इसमें फोर वोल्स होते हैं, ठीक है, वो भी मैं आपको यहाँ पर समझ लेना चाहिए कौन कौन से होते हैं। सबसे नंबर फर्स्ट पेटल्स, जिसको हम बोलते हैं कोरोला, कैलिक्स जिसको हम बोलते हैं सेपल्स, एंड्रोसियम और गाइनोसियम, ये चार वोल्स होते हैं, ठीक है, जो कि मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये flower की पूरी की पूरी जो स्ट्रक्चर को बनाते हैं ये चार वोल्स होते हैं, ठीक है, petal, sepal and calyx, corolla, जिसको हम जैसे देखिए यहाँ पर कैलिक्स को हम सेपल बोलते हैं, ठीक है, पेटल को हम कोरोला बोलते हैं। दूसरा पॉइंट एंड्रोसियम और गाइनेसियम, ये चार ऐसे होते हैं जो पूरी की पूरी रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर, ये पूरे के पूरे flower को का निर्माण कर लेते हैं। अब हमें ये समझना है यहाँ पर ये जो वर्ड लिखा गया इसका क्या मतलब है, इट में यहाँ पर इन्होंने कहा जो एसेसरी वॉल्स होती है। अब ये जो दोस्तों सेपल और पेटल है इनमें, इनमें इन्हें जो है एसेसरी या एसेंशियल दो वॉल्स में डिवाइड किया गया है। मैंने अभी आपको क्या कहा कि किसी भी flower के अंदर चार वॉल्स होते हैं, इन चारों को दो भागों में डिवाइड किया गया। नंबर फर्स्ट भाग पार्ट है एसेसरी वॉल्स ऑफ flower, यानी कि ये जो है रिप्रोडक्शन में सिर्फ सहायता करते हैं, कैलिक्स एंड कोरोला।
कैलिक्स और जो कोरोला होते हैं ये सिर्फ सहायता करते हैं रिप्रोडक्शन में, करेक्ट। दूसरा है इसेंशियल वॉल्स, जिसके अंदर आता है एंड्रोसियम, जो कि मेल यूनिट होती है, मेल रिप्रोडक्टिव यूनिट होती है किसी भी flower की, और ये जो गाइनोसियम होता है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट होती है। तो ये किसी भी flower के अंदर पाए जाने वाला एक इसेंशियल पार्ट होता है। तो इसेंशियल और एसेसरी में डिफ्रेंसिएशन ये है कि एसेसरी अगर ना भी हो, अगर सपोज कैलिक्स और कोरोला ना भी हो तब भी रिप्रोडक्शन होगा, करेक्ट। लेकिन अगर एंड्रोसियम और गाइनोसियम ना हो तब वहाँ पर रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए इसको एसेंशियल कहा गया और इसको एसेसरी कहा गया। एसेसरी यानी कि सहायता क्या करते हैं भाई, ये जो कैलिक्स और कोरोला होते हैं ये सहायता क्या करते हैं। अच्छा, कोरोला होता क्या है दोस्तों? जो flower है उनका एक आपने देखा होगा जो कलर्ड flower, जिनकी वजह से flower, जैसे गुलाब का आपने फूल देखा होगा, कॉमनली रोज़, रोज़ का flower आपने देखा होगा, तो उसमें जो रेड रेड कलर वाला जो पोर्शन है, ठीक है, वो पूरा का पूरा क्या है, वो पूरा का पूरा कोरोला कहलाता है, उसको हम पेटल भी बोलते हैं। लेकिन जो ग्रीन ग्रीन कलर में लीफ लाइक जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, इनको आप क्या बोलेंगे, इनको हम कैलिक्स बोलते हैं, ठीक है। लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है कैलिक्स, और इन्हीं को हम सेपल्स बोलते हैं, करेक्ट। तो अभी वो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा ये क्या मैटर है इनका। तो अभी आपको मैंने आपको क्या बताया कि किसी भी flower के अंदर कितने वॉल्स होते हैं, चार वॉल्स। एक हमने इसको इन चारों को दो भागों में डिवाइड किया गया। नंबर फर्स्ट पार्ट है असेसरी वॉल्स ऑफ flower, यानी कि flower जो ऐसे वॉल्स जो कि असेसरी हैं, सहायक हैं, जो कि रिप्रोडक्शन में सिर्फ और सिर्फ सहायता करती हैं, सहायक होती हैं। कैसे सहायक होती हैं? जैसे फॉर एग्जांपल पोलिनेटर्स को अट्रैक्ट करना, जैसे कोई पोलिनेटर्स होते हैं जो पोलिनेशन की प्रोसीजर को यहाँ पर उसमें भाग लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, उनको अट्रैक्ट करने का काम करती हैं। या फिर ये क्या करते हैं, जो इनर पार्ट होते हैं जैसे एंड्रोसियम और गाइनोसियम है, इनको ये जो है प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं, बाहर से इनको ढक लेती हैं, इससे इनका प्रोटेक्शन हो जाता है। तो एसेसरी वॉल्स कहलाते हैं। दूसरा एसेंशियल्स वॉल्स, जिसके अंदर एंड्रोसियम और गाइनोसियम आता है। अब यहाँ पर हमें समझना होगा प्रैक्टिकल तरीके से एंड्रोसियम की स्ट्रक्चर। दोस्तों इसको हम स्टेमन बोलते हैं, करेक्ट। एंड्रोसियम को स्टेमन बोलते हैं और ये मेल रिप्रोडक्टिव एलिमेंट होती है, ये स्ट्रक्चर होती है, और ये दो पार्ट से मिलकर बनी होती है। एक तो होता है एंथर, जो ऊपर वाला जो पार्ट है एंथर कहलाता है, और ये जो नीचे ये जो लगा हुआ है, या फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं flower के अंदर ये रेड कलर का एंथर है, और बाकी जो फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर है इसी को हम फिलामेंट। तो ये जो है इस यहाँ पर एंथर और फिलामेंट आपस में मिलकर स्टेमन बनाते हैं, यानी कि एंड्रोसियम बनाते हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, इस एंथर के अंदर दोस्तों माइक्रोस्पोरेंजियम होते हैं, जिनके अंदर माइक्रोस्पोर्स होते हैं, या इसको आप पोलन ग्रेन्स भी बोल सकते हैं। अब उसके बाद हमने देखा यहाँ पर एंड्रोसियम के बारे में, ये गाइनोसियम क्या होता है दोस्तों? ये जो आप, आपको वहाँ पर दिखाई दे रहा है कार्पल, कार्पल का मतलब ये जो है गाइनोसियम ही है, ठीक है। ये जो ये जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है, और ये गाइनोसियम कितने पार्ट्स का मिलकर बना होता है, या फिर कार्पल कितने पार्ट का मिलकर बना होता है, तो it it consist of three parts. Number first, ऊपर की तरफ आपको जो दिखाई दे रहा है इसको हम बोलेंगे स्टिग्मा।
और ये जो होता है ये स्टाइल कहलाता है, ठीक है। ये पोलन ट्यूब और ये पूरा जो पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है बीच में, ये ओवरी कहलाती है। ओवरी के अंदर दोस्तों होता है ओव्यूल्स, और उन ओव्यूल्स का अरेंजमेंट कहलाता है प्लेजेंटेशन। तो अभी बहुत सारी जो बेसिक थिंग्स है वो हमें समझना ज़रूरी है। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे इस रिसेप्टिकल क्या होता है, तो दोस्तों ये तो है पेडिसल, ठीक है, ये जो है पेडिसल। लेकिन अगर ये मेन एक्सिस होता, डायरेक्टली मेन एक्सिस, तब इसको हम बोलते हैं पेडंकल। लेकिन ये जो है मेन एक्सिस नहीं है तो आप कहेंगे इसको पेडिसल, करेक्ट। और ये जो आपको दिखाई दे रहा है रिसेप्टिकल क्या होता है, तो ये जो स्वेलन पार्ट है या फिर जहाँ से ये सभी के सभी स्ट्रक्चर कैलिक्स, कैटल, पेटल, ये जो सभी के सभी जो फ्लोरल के जो पार्ट्स हैं वो अराइज हो रहे हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, उस, उस पॉइंट को आप कहें कहेंगे रिसेप्टिकल, करेक्ट। तो बेसिकली इसको हम जानते हैं swollen part of the pedicel. Pedicel का जो स्वेलन पार्ट, जो फूला हुआ भाग होता है, उसको हम रिसेप्टिकल कहते हैं। और बाकी आप इसकी स्ट्रक्चर को देख सकते हैं, ओव्यूल की स्ट्रक्चर अलग दिखाई गई है और इसके अंदर जो कार्पेल है या फिर स्टेमन है, इनकी इसकी स्ट्रक्चर अलग से दिखाई गई है। अब हम देखते हैं दोस्तों some terms related to flowers, flower से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। नंबर फर्स्ट, हमने यहाँ पर एसेसरी वॉल्स को डिस्कस किया, इसेंशियल वॉल्स को डिस्कस किया। अब हम देखते हैं सेपल्स क्या होते हैं। दोस्तों सेपल्स जो होते हैं वो flower के अंदर सबसे आउटर, हमने कहा चार वॉल्स होते हैं, उन चार में से जो सबसे बाहरी जो आउटर वॉल्स होती है, आउटर मोस्ट वॉल्स, वो होती है कैलिक्स की, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैलिक्स की आपस में जो यूनिट्स होती हैं इन्हीं को हम कहते हैं सेपल्स, करेक्ट। तो individual unit of calyx is called sepals. Practical तरीके से आप कैसे समझेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है, ये कैलिक्स कहलाएगा, ठीक है। ये ग्रीन कलर का होता है, जनरली ये ग्रीन कलर का होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि एक हर flower के अंदर ग्रीन ही हो। एक्सेप्शनली क्या होता है कि कई कई बार ये भी कलर्ड में पाया जाता है, तो वहाँ पर आप डिस्टिंग करना कई बार मुश्किल हो जाता है कि कौन सा उसमें कोरोला है, कौन सा उसमें कैलिक्स है, करेक्ट। तो यहाँ पर हमें ये समझना है कि सेपल्स क्या होते हैं, तो individual unit of calyx is called sepals, और ये हमेशा आउटर मोस्ट में होते हैं, यानी कि flower के सबसे बाहर वाले पार्ट, ठीक है, बाहर वाला जो वॉल्स होता है। नंबर फोर, पेटल। पेटल क्या होता है? Individual unit of corolla is called petal. तो कैलिक्स के बाद जो दूसरी जो इनर मोस्ट वाल्स होती है उसको हम क्या कहेंगे, कोरोला, ठीक है। अब उसके बाद आता है स्टेमन। स्टेमन हमें पता है कि मेल रिप्रोडक्टिव एलिमेंट्स होता है। तो individual unit of androecium, androecium की जो इंडिविजुअल यूनिट है बहुत सारे जैसे इस तरह के आप दिखेंगे, ये इस तरह से बहुत सारे आपको दिखाई देंगे, यहाँ पर ये, ये कई सारे में मोनेंड्रियस, डाइएंड्रियस, ट्राइएंड्रियस, इस बेस पर जितनी संख्या है उनके बेस पर भी एंड्रोसियम को डिफाइन किया गया है, क्लासीफाई किया गया है, डाइएंड्रियस, मोनेंड्रियस। तो यहाँ पर ये जो दिखाई गया है दोस्तों यहाँ पर स्टेमन, तो individual unit of androecium is called stamen. उसके बाद आता है कार्पल। कार्पल क्या होता है? Individual unit of gynoecium. Gynoecium की जो इंडिविजुअल यूनिट होती है वो कार्पल कहलाती है, जो कि it consist of three parts, stigma, style and ovary.
उसके बाद आता है पेरियंथ। पेरियंथ क्या होता है? When there is no difference between calyx and corolla. जब कैलिक्स और कोरोला में डिफ्रेंसिएशन नहीं दिखाई देता आपको, तब वो कहलाता है पेरियंथ। ठीक है, आप देखेंगे चिपका होता है पूरी तरीके से, कई कई फ्लावर्स में कैलिक्स और कोरोला नीचे की तरफ चिपका रहा होता है उसके साथ, तो उसको हम कहते हैं पेरियंथ। आगे टर्म यूज होता है थैलेमस और रिसेप्टिकल। तो ये हम अच्छी तरह से जानते हैं, ये जो टिप आपको दिखाई दे रहा है जहाँ से कई सारे फ्लोरल पार्ट्स जो अराइज हो रहे हैं, तो tip of the axis possessing floral appendages is called receptacle, correct. इसी को हम बोलते हैं थैलेमस, इसी को हम टोरस भी बोलते हैं। उसके बाद आता है नंबर 9 पॉइंट ब्रैक्ट। ब्रैक्ट क्या होता है? तो ब्रैक्ट एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है। Number 9 point, what is bract? Bract a leaf like structure from the axial of which develops a flower. जहाँ से flower डेवलप होता है वहीं पर ब्रैक्ट पाए जाते हैं, ठीक है। तो अगर ब्रैक्ट प्रेजेंट होगा तो आप क्या कहेंगे कि अगर किसी flower में ब्रैक्ट प्रेजेंट होता है तो आप कहेंगे ब्रैक्टिएट flower, ठीक है। वो flower जो है वो ब्रैक्टिएट है। तो यहाँ पर ब्रैक्टिएट का मतलब हुआ कि flower विद ब्रैक्ट, जिसके साथ ब्रैक्ट हो उसे हम ब्रैक्टिएट बोलेंगे। और ई ब्रैक्टिएट किसको कहा जाता है? जहाँ पर फ्ला-, जहाँ पर ये जो ब्रैक्ट होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। और ब्रैक्ट क्या है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं कि लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो ये कुछ टर्म्स हैं, अभी और भी हम टर्म्स को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए नंबर 12 पेडिसलेट। दोस्तों अगर मैं कहता हूं कि कोई flower पेडिसलेट है तो इसका मतलब क्या होता है कि यानी कि इसमें स्टॉक प्रेजेंट होता है। आइए इसको एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारे पास जो रेड कलर का आपको स्पॉट दिखाई दे रहा है, ये सपोज ये flower है और इस ये जो flower आपको बिल्कुल जो बीचों बीच आपको एक मेन एक्सिस दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलेंगे पेडंकल। और इस पेडंकल से अराइज हो रही हैं लेटरल ब्रांचेस और इन ब्रांचेस को हम कहेंगे पेडिसल। तो पेडिसल जो है वो किससे अराइज हो रही हैं? पेडंकल से। तो ऐसे flower जिनमें पेडिसल पाए जाते हैं उसको हम क्या बोलेंगे? पेडिसलेट flower, ठीक है। Pedicellate bearing flower is called pedicellate flower. उसके बाद नंबर 13 आता है सेसाइल। तो सेसाइल का बिल्कुल अपोजिट है, बस इसमें क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर, यहाँ पर हमने देखा कि पेडिसल प्रेजेंट होता है, बट यहाँ पर आप देख रहे हैं पेडिसल एब्सेंट है, ठीक है, मेन एक्सिस पर ही यानी कि पेडंकल से ही अटैच रहे हैं flower. तो इस तरह का flower जिसमें पेडिसल एब्सेंट हो उसे हम सेसाइल flower कहते हैं, करेक्ट। उसके बाद नंबर 14 आप देखेंगे कंप्लीट flower किसे कहा जाता है। कई बार ये टर्म यूज़ होता है फैमिली जब आप स्टडी करते हैं तो आपको पता चलता है कि इस फैमिली के अंदर जो फ्लावर्स होते हैं वो कंप्लीट होते हैं या इनकम्प्लीट होते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, कंप्लीट का मतलब क्या? जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, ऐसे flower having all the four flower part, जैसे सेपल्स हो गया, टेपल्स हो गया, ठीक है, सेपल, पेटल, एंड्रोसियम, गाइनोसियम, ये चार जो मेन पार्ट्स होते हैं, जो मेन वॉल्स में ये चारों चारों प्रेजेंट होते हैं, अगर इनमें से एक भी अगर पेटल सपोज एब्सेंट है तो वो इनकम्प्लीट flower हो जाएगा। तो कंप्लीट flower वही होगा जिसमें सेपल, पेटल, एंड्रोसियम, गाइनोसियम ये चारों वॉल्स प्रेजेंट होंगी, करेक्ट। इनकम्प्लीट कौन सा होगा, अगर इन चारों में से एक भी वॉल्स एब्सेंट है तो उसको आप क्या कहेंगे, इनकम्प्लीट flower, करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आता है टर्म यूनिसेक्सुअल। दोस्तों अगर मैं कहता हूँ कि कोई flower यूनिसेक्सुअल है तो इसका मतलब क्या होता है? फ्लावर्स ओनली वन सेक्स, जिसके पास या तो सिर्फ मेल हो या फीमेल सेक्स हो। नोट करेंगे आइदर मेल और फीमेल। जैसे for example male flowers have called staminate, क्योंकि इसमें मेल flower में स्टेमेंस होता है, क्योंकि स्टेमेंस मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होते हैं या यूनिट होते हैं, या इसको आप एलिमेंट भी बोल सकते हैं। तो स्टेमिनेट जो होते हैं वो मेल एलिमेंट होते हैं, ठीक है, और वो मेल flower में प्रेजेंट होते हैं। And female flowers are called pistillate. उसको हम पिस्टिलेट क्यों बोलते हैं? क्योंकि उसमें प्रेजेंट होती है पिस्टी, ठीक है, गाइनोसियम प्रेजेंट होती है, कार्पल प्रेजेंट होती है। तो हमने क्या देखा, यूनिसेक्सुअल flower क्या होते हैं, जिसमें सिर्फ या तो मेल ही से, अ, मेल ही, अ, फि-, फि-, जो फ्लावर्स होते हैं उसका मेल ही सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो या फीमेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो। जैसे for example male sex organ क्या है, स्टेमे-, स्टेमेन, और फीमेल सेक्स ऑर्गन क्या है, गाइनोसियम, जिसको आप कार्पल भी बोल सकते हैं, जिनके अंदर ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। अब उसके बाद आता है टर्म डायोसियस। डायोसियस का क्या मतलब होता है? व्हेन मेल और female flower are born on the different plant. जैसे फॉर एग्जाम्पल इसको हम मिटा देते हैं और इसको भी हम मिटा देते हैं। अब सपोज ये मेल flower है, करेक्ट, तो ये पूरा प्लांट जो है, यहाँ पर देखो क्या है, अगर मैं इसको सिंपली समझाने की कोशिश करूँ, डायोसियस का मतलब यही होता है कि ये मेल flower जो होते हैं वो अलग प्लांट पर लगता है और फीमेल प्लांट जो, फीमेल flower जो होता है वो अलग प्लांट पर होगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल इसको मान लेते हैं ये फीमेल flower है, ठीक है, ये फीमेल प्लांट है और इस पर फीमेल flower है, ये जो है मेल प्लांट है, इस पर मेल flower है, करेक्ट। तो यानी कि अलग अलग हैं दोनों, तो इसको क्या कहेंगे हम, डायोसियस कंडीशन। लेकिन अगर मेल और फीमेल प्लांट एक, मतलब कि मेल और फीमेल flower जो है वो एक ही प्लांट पर प्रेजेंट है तो उसको क्या कहेंगे, मोनोसियस। यहाँ पर थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत ये है कि मोनोसियस में मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक ही flower पर दोनों सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट है, यहाँ पर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एक ही प्लांट पर मेल और फीमेल दोनों flower प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ पर सेक्स ऑर्गन्स का एक ही flower में प्रेजेंट होना उसको हम बाइसेक्सुअल कहते हैं, ठीक है। सेक्स ऑर्गन्स का मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन अगर एक ही flower में प्रेजेंट है तो उसको हम बाइसेक्सुअल कहेंगे। लेकिन मेल और फीमेल जो flower है वो अल-, एक ही प्लांट पर प्रेजेंट हो, एक प्लांट पर और flower में प्रेजेंट होना, ये डिफ्रेंसिएशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि इसी के लिए अलग-अलग टर्म्स बने हुए हैं। यहाँ पर मोनोसियस टर्म्स इसीलिए बना हुआ है, डायोसियस टर्म्स इसीलिए बना हुआ है, ठीक है। मेन चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा था, बाइसेक्सुअल या फिर यूनिसेक्सुअल और मोनोसियस और डायोसियस, इनमें डिफरेंस, उसमें सिमिलरिटी क्या है, ये आपको जान लेना ज़रूरी था। सो व्हेन मेल और female flower are born on the different plant is called dioecious condition. When male and female flowers are present, are born on the same plant, तो इसको हम क्या कहेंगे, मोनोसियस कंडीशन, करेक्ट। अब हम देखते हैं कि flower अगर एक्टिनोमॉर्फिक है, क्योंकि कई बार ये आता है कि भाई flower की अगर हम सिमेट्री देखने की कोशिश करें तो हम कहेंगे ये flower एक्टिनोमॉर्फिक है। तो एक्टिनोमॉर्फिक का क्या मतलब है, flower which can bisected into similar whorls along टू और मोर प्लेन्स। आप किसी, जैसे फॉर एग्जांपल इस डायग्राम को देखिए, आप इस डायग्राम में कहीं से भी किसी भी प्लेन से काटने की कोशिश करेंगे, ये दो इक्वल हेल्वल्स में या दो से ज़्यादा इक्वल हेल्वल्स हेल्स में ये कट जाता है, ठीक है। यानी कि दो अगर मैं सिंपल बोलूँ तो ऐसा flower जिसे आप कहीं से भी काटो, किसी भी प्लेन से काटो, दो भागों में इजीली डिवाइड हो जाता है, तो उसको आप क्या कहेंगे कि वो एक्टिनोमॉर्फिक flower है। जाइगोमॉर्फिक flower का मतलब जैसे हम जूलॉजी के अंदर टर्म यूज़ करते हैं बायलेटरली सिमेट्रिकल, वही है कि आप इसको जो है अब एक जगह से काटो, ठीक है, यहाँ पर एक सिंपली एक जगह से ही सिर्फ आप इसको काटोगे तो बायलेटरली सिमेट्रिकल होगा। अब यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते कि आप कहीं से भी काटो तो भी तो बायलेटरली सिमेट्रिकल, सिर्फ एक ही जगह से। लेकिन अब जब आप रेडियल सिमेट्री होती है, जैसे फॉर एग्जांपल एक्टिनोमॉर्फिक की बात करें तो उसको आप, उसको आप कहीं से भी काट लो, वो दो, दो भागों में इक्वल भागों में कट जाएगा। अब आता है term dimerous, trimerous, tetramerous, pentamerous. अगर मैं कहता हूँ कोई flower पेंटामेरस है तो इसका मतलब क्या है कि इसमें नम, जो नंबर ऑफ ये नंबर ऑफ सेपल्स और पेटल्स के बेस पर फ्लावर्स को क्लासीफाई किया गया है, करेक्ट। अगर मैं कहता हूँ डाइमेरस यानी कि दो पेटल या सेपल्स प्रेजेंट है, ट्राइमेरस का मतलब तीन सेपल या पेटल प्रेजेंट है, टेट्रामेरस का मतलब तीन सेपल या पेटल प्रेजेंट है, पेंटामेरस सॉरी टेट्रा का मतलब फोर होता है, पेंटा का मतलब फाइव, ठीक है। तो पेंटामेरस का मतलब सेपल और पेटल की जो संख्या है वो फाइव है। तो इस तरह से इस बेस पर भी flower को क्लासीफाई किया गया है। flower को एक तरीके से और भी क्लासीफाई किया गया है, सिमेट्री के बेस पर भी क्लासीफाई किया है, एसिमेट्रिक, ठीक है, एक्टिनोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक। लेकिन कुछ flower ऐसे होते हैं आप उसको कहीं से भी काटो वो इक्वल हेल्वल्स में, या फिर आप कहें कि वो इक्वल भाग में नहीं कट सकते, ठीक है, दो भागों में आप इसको बराबर भागों में नहीं काट सकते। तो उस तरह का जो flower होता है उसे हम कहेंगे एसिमेट्रिक। तो सिमेट्री के बेस पर flower को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। Number first actinomorphic, number second zygomorphic, number third asymmetric. Actinomorphic में हमने देखा कि flower को कहीं से भी काटो वो दो भागों में कट जाएगा आसानी से, उसको हम कहेंगे एक्टिनोमॉर्फिक। जाइगोमॉर्फिक में सिर्फ एक ऐसी जगह होगी जहां से आप उसको काटोगे तो वो दो भागों में बट सकता है, लेकिन उसे कहीं से भी आप काटोगे तो ऐसा नहीं है कि वो दो भागों में बट जाए, ठीक है। तो सिर्फ एक ही ऐसी जगह होगी जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। तीसरा मैंने कहा एसिमेट्रिक। एसिमेट्रिक का मतलब ऐसे flower जिसे आप कहीं से भी काटो वो दो इक्वल भागों में नहीं कट सकता, तो इस तरह के flower जो है क्या कहलाएंगे, asymmetric. Dimerous, trimerous, tetramerous, pentamerous का टर्म मैं बता चुका हूं। ये नंबर ऑफ पेटल या सेपल्स के बेस पर पेंटामेरस बनाया गया है, ठीक है। पांच पेटल या सेपल है तो उसको हम पेंटामेरस flower को बोलते हैं। हाइपोगाइनस, अब यहाँ पर जो flower होते हैं उनमें ओवरी की पोजीशन के बेस पर भी हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, इपीगाइनस तीन भागों में flower को डिवाइड किया गया है या इसको कैटेगराइज किया गया है या फिर कहें आप क्लासीफाई किया गया है।
हाइपोगाइनस का मतलब क्या होता है? अगर मैं कहता हूँ कि कोई flower हाइपोगाइनस है तो इसका मतलब है कि इसमें जो ओवरी है, जो फ्लोरल, जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि flower के अंदर फोर पार्ट्स होते हैं जिसके अंदर ओवरी भी है, ठीक है। तो दोस्तों अगर ओवरी, बिलो द ओवरी जो फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो ओवरी के नीचे से अराइज हो रहे हैं, जैसे for example tepal, petal, diagram से आप इजीली समझ सकते हैं, जितने भी पेटल्स हैं, सेपल्स हैं, ठीक है, एंड्रोसियम है, स्टेमन जो होते हैं वो ओवरी से नीचे, ओवरी से नीचे से अराइव हो रहे हैं, ठीक है, ओवरी के नीचे से अराइज हो रहे हैं या निकल रहे हैं, तो उसको हम कहेंगे हाइपोगाइनस, करेक्ट। तो इस तरह की जो ओवरी होगी वो सुपीरियर ओवरी कहलाएगी। उसके बाद पेरीगाइनस flower का क्या मतलब है? जितने भी फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो अराउंड द ओवरी, ओवरी के अराउंड से ही वो जो है अराइज होते हैं, ठीक है, निकलते हैं जितने भी फ्लोरल पार्ट्स हैं, कौन कौन से, जैसे सेपल्स हो गया, पेटल्स हो गया, स्टेमेंस हो गए, ये सब। तो इस तरह की जो ओवरी होती है वो कहलाती है हाफ इंफीरियर, करेक्ट। उसके बाद आता है इपीगाइनस flower. इपीगाइनस flower का क्या मतलब होता है? ऐसे flower जिनमें जो फ्लोरल पार्ट्स होता है वो अबव द ओवरी, ओवरी के ऊपर से अराइज होते हैं। तो इस तरह की जो यहाँ पर ओवरी कहलाएगी वो इंफीरियर ओवरी कहलाएगी, और इस तरह का जो flower होगा जिसमें ओवरी से जो फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो ओवरी के ऊपर से अराइज होते हैं, उसको हम इपीगाइनस बोलते हैं। तो आई होप आपको ये क्लासिफिकेशन भी समझ में आ गया हो। बहुत ही मैं शॉर्टकट में आपको समझा रहा हूँ, यहाँ पर मैं कोई नोट्स नहीं बनवा रहा हूँ, यहाँ पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बता रहा हूँ जो बेसिक नॉलेज है, ताकि आप फैमिलीज़ को मैं स्टार्ट करूँ तो आप वहाँ पर कंफ्यूज ना हो कि मैं इपीगाइनस का मतलब क्या होता है या पेरीगाइनस का मतलब क्या होता है। नंबर 22, एक्लामाइडस। एक्लामाइडस का क्या मतलब होता है? हम क्लासिफिकेशन, एंजियोस्पर्म की क्लासिफिकेशन में हमने ये टर्म भी पढ़ा है, एक्लामाइडस, मोनोक्लामाइडस। इसका मतलब क्या होता है? एक्लामाइडस का मतलब होता है flower without calyx and corolla. ऐसा flower जिसमें कैलिक्स या कोरोला एब्सेंट हो उसको हम कहेंगे एक्लामाइडस flower. क्योंकि मैंने आपको क्या कहा, कैलिक्स और कोरोला एक एसेसरी वॉल्स हैं, यानी कि सिर्फ और सिर्फ सहायता करते हैं रिप्रोडक्शन में, ये ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी सिर्फ एंड्रोसियम और गाइनोशियम है, ठीक है, इतनी बात ध्यान रखना। अगर एंड्रोसियम या गाइनोसियम एब्सेंट हो तो रिप्रोडक्शन रुक जाएगा, लेकिन सेपल और पेटल्स इनकी अगर यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल कैलिक्स और कोरोला है, इनको आप निकाल दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा एंड तब भी रिप्रोडक्शन पॉसिबल है। उसके बाद आता है 23 monochlamydeous, flower with only one whorls. ऐसे flower जिसमें सिर्फ एक वॉल्स प्रेजेंट हो उसको आप क्या कहेंगे? उसको बोलेंगे मोनोक्लेमाइडस, ठीक है। डाइक्लेमाइडस, ट्राइक्लेमाइडस ऐसे भी हो सकता है, क्योंकि इसको अगर आप क्लासीफाई करने की कोशिश करें तो। तो दोस्तों यहाँ पर इन डायग्राम्स के थ्रू यहाँ पर हमने ये समझा आज फ्लावर्स के बारे में, ठीक है। फ्लावर्स को हमने क्लासीफाई किया, बहुत ही शॉर्ट में क्लासीफाई किया। यहाँ पर मैंने आपको अलग से कोई डेफिनेशन नहीं लिखवाया कि ट्राइमेरस क्या है या हाइपोगाइनस क्या है, सिर्फ इसमें समझाने की कोशिश की कि हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस और एपीगाइनस का सिर्फ आपको मतलब समझ में आ जाना चाहिए कि हाइपोगाइनस का सिर्फ इतना मतलब होता है कि जिसमें ओवरी जो होती है, ठीक है, जितने भी फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो ओवरी के नीचे से अराइज होते हैं, और इसमें अराउंड से अराइज होते हैं और इसमें ऊपर से अराइज होते हैं। एपीगाइनस में ऊपर से अराइज होते हैं। कौन से फ्लोरल पार्ट्स, एक बार फिर से रिपीट करना चाहूँगा, पेटल्स, सेपल्स और एंड्रोसियम जो स्टेमेंस होता है।
तो गाइस उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद में आया, पसंद आया हो। आप चाहें तो मैं नेक्स्ट वीडियो में फैमिलीज स्टार्ट कर सकता हूं अगर आप कमेंट करें तो, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि अभी बहुत सारे टॉपिक्स हम इसी पे रहेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल प्लेजेंटेशन अभी आएगा, ठीक है, इस अगर कैलिक्स को अलग से अलग, अलग से डिस्कस करें तो भी अलग से एक वीडियो बन जाएगी। तो मतलब बहुत सारे अभी टॉपिक्स हैं और हो सकता है कि आपने पहले से ही कवर किया हो तो मैं डायरेक्टली फैमिली स्टार्ट कर दूं। तो कमेंट कीजिए अगर, अगर आपको फैमिली चाहिए तो मैं फैमिली को ही स्टार्ट कर देता हूँ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।